Hello good afternoon students, how you hope all of you are doing well. आज हम चर्चा करने वाले हैं कि किस तरह से सेवन्थ फेज का, ठीक है, बिहार वाले और आउटसाइड ऑफ the Bihar के जो स्टूडेंट है कैसे भरेंगे Form स्टेप बाय स्टेप। तो आइए चलते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है, बीपीएससी सर्च करना है। ये आपकी साइट आएगी बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन, इसे खोलिए, ठीक है। यहाँ कुछ आपको साइड में काफ़ी सारी चीज़ दिखेंगी टैब्स में, होम पेज, हिस्ट्री वगैरह। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करिए, ठीक है। जैसे ही आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, यहाँ पे लिखा होगा बीपीएससी ऑनलाइन एप्लीकेशन Form. अगर आप इसे क्लिक करोगे तो ये आपको एक नई विंडो पे ले जाएगा, ठीक है। आप इसे ओके करें, ठीक है, तो कुछ ऐसा आपका इंटरफेस दिखने लगेगा। अब ये लॉगिन पासवर्ड ये आपको बाद में मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपका नीचे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पे यहाँ अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करें। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करते ही, ठीक है, आपका एडवर्टीजमेंट नंबर, ठीक है, name of the school, school teacher recruitment examination, जहाँ स्टार लगे वो फील्ड मैंडेटरी है तो वो तो आपको भरने ही भरने, ठीक है। तो कैंडिडेट फर्स्ट नेम, आपका फर्स्ट नेम, ठीक है, मिडिल नेम, लास्ट नेम, यहाँ आपके फादर का नेम, ठीक है, अगर आपके फादर नहीं हस्बैंड है तो हस्बैंड का नेम, ठीक है, मदर का नेम, सेलेक्ट आईडी टाइप, ठीक है। अब देखिए आईडी टाइप में अगर आप आधार छोड़ के और कोई चूज़ करते हैं, पैन कार्ड नंबर चूज़ करते हैं या ड्राइविंग लाइसेंस नंबर चूज़ करते हैं, तो आपको उसका दो सौ रुपये और एक्स्ट्रा Form देना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे ही आप, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड डाल दीजिए, पैन कार्ड नंबर है तो पैन कार्ड डाल दीजिए, और ड्राइविंग लाइसेंस नंबर है तो ड्राइविंग लाइसेंस नंबर डाल दीजिए, ठीक है। फिर अपलोड आइडेंटिटी पीडीएफ, ठीक है, यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा। Are you citizen of India, yes कर दीजिएगा, ठीक है। Are you permanent resident of Bihar origin, अगर आप स्टेट बिहार से के परमानेंट रेजिडेंट है तो यस करिएगा, अदरवाइज नो करेंगे। पहले यहाँ पे क्या हो रहा था, नो करते थे तो आपको भरने नहीं दिया जाता था, इसका मीन्स अब आप एलिजिबल है, ठीक है, मतलब आउटसाइड स्टेट वाले भी एलिजिबल है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी को बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है, कर रहे हैं तो यस करिएगा, नहीं कर रहे तो नो करिएगा, ठीक है। बट जो आपके बेसिकली बिहार स्टेट के नहीं है वो यहाँ जनरल में ही काउंट किए जाएंगे, क्योंकि अगर आपने नो सेलेक्ट कर रखा है तो आप कितना भी यस पे क्लिक कर लीजिए, ये आपका नहीं होगा। If select then code, ठीक है, देखिए नहीं होगा। बट यही अगर आप बिहार के हैं तो देखिए आपका ये सारी चीज़ मांगी जाती है, ठीक है, सर्टिफिकेट नंबर मांगा जाता है, इशू डेट मांगी जाती है, परमानेंट रेजिडेंट पीडीएफ मांगा जाता है, आपकी कैटेगरी कौन सी वो मांगा जाता है, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी वगैरह, उसका सर्टिफिकेट नंबर, उसका इशू डेट, ठीक है। Bihar certificate issued by Bihar है तो बिहार, अदर है तो अदर, और उसका पीडीएफ आपको अपलोड करना पड़ेगा। बट अगर आप नहीं बिलोंग करते, ठीक है, तो आपको यहाँ जनरल काउंट किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे are you citizen of India, yes, are you permanent resident of Bihar, no, ठीक है। तो देखिए ये सारे ब्लॉक हो गए। मैरिड है तो मैरिड पे क्लिक करिए, अनमैरिड है तो अनमैरिड पे क्लिक करिए। जेंडर बताइए अपना, क्या आपके घर में कोई फ्रीडम फाइटर है, हाँ तो हाँ, ना तो ना, ठीक है। क्या आपके पास कोई डिसेबिलिटी है, डिसेबिलिटी है तो वो मेंशन करें और उसका भी सर्टिफिकेट आपको भरना पड़ेगा। जैसे कि यस करूँ तो कौन सी डिसेबिलिटी है वो बताना पड़ेगा, सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट और किस चिकित्सा या महा चिकित्सा विद्यालय ने आपका ये इशू किया है, ठीक है। बट मैं नो क्लिक करूंगा। अगर एक्स सर्विसमैन है तो यस, ठीक है, घर में कोई एक्स सर्विसमैन है या फिर आप एक्स सर्विसमैन है, ठीक है, तो यस क्लिक करें। नहीं है सर्विसमैन आर्मी नेवी वगैरह में तो नो क्लिक करें, ठीक है। बट अगर आप यस करते हो तो इसका भी सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है। फिर पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्थानांतर्गत नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक, अगर आप पंचायती राज्य द्वारा जो अडॉप्ट स्कूल है, ठीक है, उनमें काम कर रहे हैं, यस करेंगे तो डेजिग्नेशन क्या है, ऑफिस क्या है, सेलेक्ट क्या है, डिस्ट्रिक्ट मतलब कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है और उसका भी सर्टिफिकेट आपको लगाना पड़ेगा। आपकी शैक्षिक योग्यता बीएड है तो बीएड चूज करें, ठीक है। केवल कंप्यूटर विज्ञान वाले विषय के लिए इलेवन ट्वेल्थ, केवल संगीत विषय के लिए अभ्यर्थी के लिए इलेवन ट्वेल्थ। अब एक चीज़ यहाँ बताना चाहूँगा, जो बिहार के ही है वो आपके नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ वाले पेपर दे सकते हैं। जो आउटसाइड बिहार के स्टूडेंट है उनके लिए क्या HTET क्वालिफाई मांगे गए हैं और आपका HTET क्वालिफाई होगा होगा नहीं, ठीक है, तो, तो आप बेसिकली फर्स्ट से फिफ्थ के लिए ही अप्लाई करेंगे, ठीक है। आपके द्वारा उत्तीर्ण पात्रता दक्षता वर्ष, ठीक है, पात्रता दक्ष, ठीक है, जो भी आपका, या दक्षता परीक्षा, केवल फर्स्ट दक्षता परीक्षा, केवल पात्रता परीक्षा, जो भी आपका वो चूज करे, ठीक है। आपने किस कक्षा के लिए उत्तीर्ण किया है, कक्षा फर्स्ट से फिफ्थ के लिए, कक्षा नाइन्थ से टेंथ के लिए, कक्षा इलेवन से ट्वेल्थ के लिए। दक्षता संबंधी विवरण, सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट। अब देखिए जिनके पास बी टेट है, ठीक है, उनका बेसिकली मार्कशीट रहती है, मार्कशीट पे आपका एनरोलमेंट नंबर, अनुक्रमांक नंबर होगा, वो डाल दीजिएगा। बट सर्टिफिकेट जो CTET वाले, जो पुराने लोग हैं, ठीक है, उनके पास क्या एक सीरियल नंबर होता है, वो वहाँ सीरियल नंबर यूज़ कर सकते हैं। बट जो नई मार्कशीट आ रही है उनमें सीरियल नंबर नहीं होता, तो सीरियल नंबर नहीं होता तो आप यहाँ क्या करें, सर्टिफिकेट नंबर में क्या डालें, ठीक है, तो आप अपना रोल नंबर भर दीजिएगा, क्योंकि इसके अलावा और कोई नंबर है नहीं वहाँ पे। मैं आपको दिखा देता हूँ नई मार्कशीट का इंटरफेस, ठीक है। तो ये आपकी नई वाली मार्कशीट है CTET की, जिसमें आपका केवल रोल नंबर दिया गया है, नाम, रोल नंबर, आपकी कैटेगरी, माता पिता जी का नाम, ये आपके मार्क्स दिए गए, ठीक है, ये आपका रिजल्ट डिक्लेयर डेट दिया गया और यही आपका इशू डेट भी होता है, ठीक है। मार्कशीट जो इशू करी जाती है वो इशू डेट भी यही होता है, ठीक है। तो देखिए और कोई नहीं दिया गया, बट पुरानी मार्कशीट में यहाँ पे आपका सीरियल नंबर दिया होता है, वो सीरियल नंबर आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो नए वाले बोलेंगे सर फिर कहीं हमारा Form रिजेक्ट तो नहीं होगा, तो भैया नहीं होगा, क्योंकि जब आपका फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, ये केवल आपको Form भरवाने के लिए, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे तो वो आपकी मार्कशीट से टैली कर सकते हैं कि ये आपकी मार्कशीट है या नहीं, ठीक है।
चलिए, तो इसका सर्टिफिकेट का पीडीएफ अपलोड कर दीजिएगा। Date of birth, corresponding address, state, district, pin, ठीक है, एड्रेस ऑफ परमानेंट रेजिडेंट, मतलब एक करस्पॉन्डिंग एड्रेस जहाँ रह रहे हो और जो आपका परमानेंट स्थायी निवास पत, पता है वो, ठीक है। Do you have essential qualification criteria, जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो उसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, यस तो यस, नो तो नो, ठीक है। ईमेल, कंफर्म ईमेल, ठीक है, enter mobile number, get mobile OTP, ठीक है, एंटर कैप्चा, और जैसे ही मोबाइल कोड का जो ओटीपी आएगा ये डालेंगे और कैप्चा डालेंगे, सबमिट रजिस्ट्रेशन Form करेंगे, तो आपका क्या होगा, ये आपको एक नए टैब पे ले जाएगा। अब वो टैब आपको कैसा दिखेगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आपका ऐसा लिखा आएगा आपके सामने, ठीक है, कि registration submitted successfully, dear candidate your registration have been submitted successfully, exam name, ठीक है, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका यूज़र नेम और आपका पासवर्ड आ जाएगा, ठीक है। तो यही यूज़र नेम और यही पासवर्ड आप यूज़ करेंगे कहाँ, ठीक है, जो आपका ये वाला पोर्टल आपको दिख रहा था, ठीक है, जब हमने शुरुआत में क्लिक की, आ, किया था, नीचे से आपका नया वो खुल गया था, फिर ऊपर में आपका मैंने बोला था ये आप बाद में यूज़ करेंगे, तो ऐसा आपका जो लॉगिन का पोर्टल दिख रहा था, इंटरफेस दिख रहा था, यहाँ यूज़र नेम डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, जो कैप्चा है वो डालेंगे, लॉगिन करेंगे, उसके बाद ठीक है आपका ये सारी चीज़ें आने लगेगी, ठीक है। आपका नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, जन्म तिथि, जेंडर, क्या आप विज्ञापन में अंकित आवश्यक न्यूनतम शैक्षणिक योग, योग्यता धारण करते हैं, तो यस कर दीजिएगा। सिटीज़न ऑफ इंडिया है, यस कर दीजिएगा। Are you permanent resident of Bihar, no कर दीजिएगा, और अगर बिहार के हैं तो यस कर दीजिएगा, ठीक है। आपके द्वारा उत्तीर्ण दक्षता परीक्षा से पूर्व नियुक्त पात्रता दक्षता जो भी है, आपने जिसके भी थ्रू भर रहे हो, मतलब जिस पर्पज से भी भर रहे हो, फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए भर रहे हो, ठीक है। बाहर वाले तो नाइन्थ से टेंथ के लिए नहीं भर पाएंगे, केवल बिहार वाले ही भर सकते हैं वो, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ वाला, बाहर वाले केवल फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए। बट वो फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए आप बी एड है, बी एड एम एड है, बी एल एड है, बी एड है, बी एस सी एड है, प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा धारक अभ्यर्थी है, डी एल एड है, जो भी है आपका, वो सारी चीज़ क्लिक करके वही है, वापस से आपने वो देख लिया। अब यहाँ पे आपसे ये पूछेगा अप्लाइड फॉर पोस्ट फोर, ठीक है, अगर आप बिहार के बाहर के हैं तो class one to fifth teacher Bihar के है, तो अगर आप क्लास वन टू टू है, फिफ्थ है वो कर रहे हैं उसको लिखिए, नाइन टेंथ है उसको कर रहे हो उसको लिखिए, इलेवन ट्वेल्थ है उसको कर रहे हो उसके लिखिए। फिर आपका नीचे में ये लिखा रहेगा विद्यालय अध्यापक के मूल कोटि कक्षा एक से पाँच के पद पर नियुक्ति हेतु शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता है। तो ये नीचे एक ड्रॉप डाउन विंडो खुल जाएगी, इसमें से जो आपका है कि आपको न्यूनतम पचास अंक उच्चतर माध्यमिक अथवा इसके समकक्ष तथा प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा है, तो ये क्लिक करिए। न्यूनतम पैंतालीस अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक एवं प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा, ठीक है, तो ये क्लिक करिए।
न्यूनतम 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक तथा 4 वर्षीय शिक्षा शास्त्र में बीएलएड है, ठीक है, द्विवर्षीय डिप्लोमा है, ठीक है, 50 अंकों के साथ। स्नातक तथा प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा है, ठीक है, 50% अंकों के साथ स्नातक तथा शिक्षा स्नातक बीएड या बीएड विशेष मतलब स्पेशल एजुकेशन में न्यूनतम 50 अंकों के साथ, अथवा जो भी आपका जो क्राइटेरिया भर रहा हो उसे चूज कर लीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आगे आप आएंगे, ठीक है, ग्रेजुएशन, अगर आपका ग्रेजुएशन से भरा हुआ है, ठीक है, आपने जिसके भी इक्विवेलेंट भरा हुआ है तो उसकी सब्जेक्ट स्ट्रीम, पासिंग ईयर, ठीक है, इंस्टीट्यूट, बोर्ड यूनिवर्सिटी, कितना मार्क्स ऑब्टेन्ड हुआ है सीजीपीए में, फुल मार्क्स और परसेंटेज कैलकुलेट कर लीजिएगा, यहाँ अपलोड कर दीजिएगा। शिक्षा स्नातक BEd, subject stream, passing year, institute, board university, mark obtained, full marks, percentage. अब बहुत सारे ऐसे लोग बोलेंगे कि सर मेरा कंटिन्यूएशन में चल रहा है। अगर किसी का कंटिन्यूएशन में बीएड चल रहा हो और अगर यहाँ देखिए लिखा हो गया है मेरे शिक्षक प्रशैक्षणिक परीक्षा का आयोजन दिनांक 31/8/2023 तक पूर्ण हो जाएगा, इसकी मैं स्वघोषणा करता हूँ या करती हूँ। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका रिजल्ट 31/8 से पहले आ जाएगा तो आप यहाँ नीचे टिक कर लीजिएगा, आपको फिर ये नहीं भरना पड़ेगा, और जिनका ऑलरेडी कंप्लीट है वो यहाँ सारी डिटेल भरेंगे। फिर enter for post priority number, अगर क्लास फर्स्ट से फिफ्थ आपकी पहली प्रायोरिटी है तो बाहर वालों के लिए तो यही है, ठीक है, बट जो आ, आपका क्या बोलते हैं बिहार वाले स्टूडेंट है वो नाइन टेंथ को पहली प्रायोरिटी मानते हैं, इलेवन ट्वेल्थ को पहली प्रायोरिटी मानते हैं, या फर्स्ट फिफ्थ को पहली प्रायोरिटी मानते हैं, वो आपको भरना है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपका नेक्स्ट कर देंगे, उसके बाद आपका, ठीक है, चूज डिस्ट्रिक्ट प्रायोरिटी, तो यहाँ आपकी काफ़ी सारी डिस्ट्रिक्ट आएंगी, ठीक है, उनमें से कोई डिस्ट्रिक्ट चूज कर लीजिएगा। मैट्रिक सर्टिफिकेट नंबर, तो मैट्रिक्स में एक बेसिक जो आपका मैट्रिक का मार्कशीट होगी वहाँ पे बेसिकली आपका क्या होगा, एक एनरोलमेंट नंबर होगा, ठीक है, या फिर मार्कशीट नंबर होगा, लिखा होगा वहाँ पे, ठीक है, तो वो यहाँ भर जाएगा। इशू डेट, जिस दिन आपकी इशू हुई है मार्कशीट वो यहाँ भर जाएगी, उसकी अपलोड लग जाएगी पीडीएफ। आपकी बॉडी में कोई पहचान चिन्ह है, मतलब नाक पे तिल है, हाथ हाथों पे तिल है, कोई मसा वगैरह है या फिर कोई दाग वगैरह है, वो बता दीजिएगा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे नीचे में आपको दिखेगा क्लिक टू कैप्चर इमेज, ठीक है, तो आपके वेबकैम से आपकी फोटो खींची जाएगी, उसे अपलोड किया जाएगा। Upload signature in English, English में सिग्नेचर को अपलोड करना है, ठीक है, और अगर आपकी फोटो सही नहीं आई है तो आप रीटेक फोटो का भी ऑप्शन को भी क्या कर सकते हैं, क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। ऊपर में यहाँ पे आपका टाइम चलता रहेगा, ठीक है। देखिए application closes in 7:44 minute, तो इससे पहले कर लीजिएगा, ये नहीं कि चाय पीने चले गए, इधर उधर चले गए। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है, लिखा आ जाएगा dear your application form has been submitted successfully, please note the registration number for future use. जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। Please download your filled application form from dashboard after relogin. Relogin पे क्लिक करेंगे, वापस से ये आएगा, यूज़र नेम डालिए, पासवर्ड डालिए, जो भी आएगा उसको क्लिक करिए और यहाँ लिखा आएगा you have not completed your application process, please make the payment, ठीक है। तो क्लिक here for payment पे क्लिक करेंगे, तीन मोड आएंगे, यूपीआई, बैंक और आपका पेटीएम वगैरह। जिस भी मोड से आप पेमेंट करना चाहते हैं पे करिए और आपकी एप्लीकेशन सक्सेसफुली आपकी क्या हो जाएगी, रजिस्टर हो जाएगी। फिर आप अपना एप्लीकेशन को डाउनलोड करके उसकी कॉपी अपने पास एक जेरोक्स कॉपी रख लीजिएगा और एक कॉपी अपने मेल पे रख दीजिएगा कि कहीं जेरोक्स वगैरह खो जाए तो मेल पे हमारी कॉपी क्या है, सेव है। बाकी इस पे भी आपकी कॉपी सेव रहेगी, बट कई बार क्या होता है आप इसका पासवर्ड भूल जाते हो, ये हो जाता है, फिर एंड टाइम पे, एग्जाम टाइम पे आप ये करते हो कि सर मेरा ये खो गया, अब मैं क्या करूँ, ये क्या करूँगी, ठीक है। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन थी रिगार्डिंग किस तरह से आपको Form भरना है, ठीक है। तो जल्दी से अपना Form भर लीजिए, जल्दी से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और सीट्स वगैरह देख लीजिए, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट हो, ठीक है, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स सेक्शन में आप कमेंट करके बता सकते हैं। Till then have a nice day, bye bye, good day, take care, thank you.